नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, अगर आप भी किसान हैं, खेती बाड़ी करते हैं, सब्जी का बिजनेस करते हैं या फिर डेयरी फार्म आप खोले हुए हैं, तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया अपडेट सरकार के तरफ से निकल के आया हुआ है। क्योंकि यहाँ पे आप सभी जानते हैं कि जो भी किसान होते हैं तो खेती बाड़ी करते हैं तो उनको जो है कई बार जो है पैसे की आवश्यकता पड़ती है, तो उनको जो है लोन लेना पड़ता है। तो लोन देने के लिए भारत सरकार के द्वारा जो है प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना चलाया गया है, जिसके माध्यम से एक लाख साठ हज़ार रुपये तक का जो है लोन किसानों को दिया जाता है। तो अभी जो है इसका जो मेगा शिविर है वो लगाए जा रहे हैं। अगर आप भी लोन लेना चाहते हैं या फिर आपके पास पहले से किसान क्रेडिट कार्ड है जिसका आप नवीकरण कराना चाहते हैं, तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया अपडेट निकल के आया हुआ है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा, सभी जानकारी क्लियर करके बताएंगे किसान क्रेडिट कार्ड क्या है, किस तरह से इसमें आपको लाभ मिलते हैं, कितना आपको इंटरेस्ट देने पड़ते हैं और किस तरह से इसके लिए आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, सभी जानकारी इस वीडियो में क्लियर करके बताया जाएगा। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ भाई को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करिएगा और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अभी जो है छः लाख जो है फैमिली यहाँ पे कंप्लीट हो गया है और आप लोग का प्यार और सपोर्ट मिलता रहेगा तो आगे भी हम बढ़ते रहेंगे और आप भी साथ हमारे चलते रहेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर लीजिएगा। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि किसान क्रेडिट कार्ड योजना है क्या। मैंने आपको बताया कि जो भी किसान होते हैं, डेयरी फार्म चलाते हैं या फिर कोई सब्जी का बिजनेस किए हुए हैं, उनको जो है हमेशा लोन की आवश्यकता होती है, यानी कि पैसे की आवश्यकता होती है। तो इसी को देखते हुए इस योजना का शुरुआत किया गया है और इसके अंतर्गत जो है एक लाख साठ हज़ार रुपये तक का जो है लोन सरकार की तरफ से दिया जाता है, मतलब कि बैंक की तरफ से दिया जाता है, जिससे लेकर जो है आप अपने खेती बाड़ी जो भी होता है, अपने बिजनेस को या फिर अपने जो भी डेयरी फार्म है या फिर अपना जो भी सब्जी का उत्पादन है या फिर जो भी है उसको आप आगे बढ़ाते हैं और उपज में से जो भी आपका पैसा निकलता है उसके माध्यम से जो है इस लोन को आप चुकाते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि अभी जो है इसका मेगा शिविर का जो है आयोजन किया गया है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो सहकारिता विभाग है उसके द्वारा जो भी राज्य के सहकारी बैंक के ब्रांच है उन सभी ब्रांच में मेगा शिविर का जो है यहाँ पे आयोजन किया जा रहा है। इसमें बेसिकली आपके आसपास में कोई भी सहकारी बैंक होगा उसमें आप इकतीस जनवरी 2023 को जाएंगे तो एक जो है मेगा शिविर का आयोजन किया जाएगा, जिसमें जो भी किसान हैं वो किसान जाएंगे, किसान क्रेडिट कार्ड के लिए आवेदन करेंगे, किसान क्रेडिट कार्ड पहले से लिए हुए हैं तो उसका नवीकरण करवाएंगे या फिर जो भी जानकारी होगा उनको वहाँ से दिया जाएगा। अब यहाँ पे मान लीजिए अगर आप भी इस, इस योजना के अंतर्गत लोन लेना चाहते हैं तो आपके पास योग्यता क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो आप किसान होने चाहिए, आपका उम्र जो है अठारह प्लस होना चाहिए। साथ ही साथ आप सभी जानते हैं कि इस लोन को लेने के लिए आपके पास जो भूमि का स्वामित्व प्रमाण पत्र होता है, एलपीसी होता है, वो भी रिक्वायर्ड होता है। साथ ही साथ कुछ और भी डॉक्यूमेंट्स देने पड़ सकते हैं, जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह वगैरह। उस बैंक में खाता भी आपका खुलवाना पड़ सकता है कि उनकी लोन अकाउंट आपको एक अलग से ओपन किया जाता है और आपको जो यहाँ पे पैसे दिए जाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मेगा शिविर में आपको आवेदन करना होगा, जैसे कि आवेदन करने के बाद ही आपका लोन अप्रूव होगा और आपको जो है यहाँ पे पैसे दिए जाएंगे। और सहकारी बैंक में ही नहीं बल्कि और भी किसी बैंक से आप लोन लेना चाहते हैं तो उसमें भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि बैंक के माध्यम से ही लोन प्रोवाइड किया जाता है। लेकिन जो मेगा शिविर लगाए जा रहे हैं वो जो है सहकारी बैंक के ब्रांच में ही लगाए जाएंगे, वहाँ से जाकर आपको फॉर्म को फिल करना होगा। या फिर किसान क्रेडिट कार्ड पहले से आप लिए हुए हैं तो उसके माध्यम से आप जो है यहाँ पे अपना नवीकरण भी करवा सकते हैं। तो अब यहाँ पे इसका जो आवेदन फॉर्म है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे दिए गए लिंक के माध्यम से, या फिर इस योजना के बारे में मैंने एक अच्छी खासी जो है आर्टिकल भी लिखा हुआ है जिसको आप चाहें तो रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। साथ ही साथ इसमें जो है एक लाख साठ रुपये तक का जो है लोन आपको दिया जा सकता है। डिपेंड करता है कि आप किस तरह से लोन ले रहे हैं, कितना आपका क्या है, क्या आप दिखा रहे हैं और किस तरह से आपका ज़मीन वगैरह वगैरह है, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे लोन प्रोवाइड किया जाता है। इसमें जो है सात परसेंट तक का जो है इंटरेस्ट रेट लगता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। लेकिन इसमें क्या होता है कि अगर आप इसका जो अवधि होता है उस अवधि के अंदर ही बढ़िया से आप लोन चुका देते हैं तो आपको जो है चार परसेंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके तरफ से आपको छूट दिया जाता है, जिसमें आपको केवल तीन परसेंट ही आपको यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देना होता है साल का। तो बहुत ही कम रेटों पे आपको जो है लोन मिलता है बेसिकली किसानों के लिए। तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करें। इकतीस जनवरी 2023 को आपके आसपास में जो भी सहकारी बैंक है उसमें जो है मेगा जो शिविर है उसका आयोजन किया जा रहा है, एक बार जाकर ट्राई कर सकते हैं। हो सकता है कि आपको भी लोन मिल जाएगा तो बहुत ही बढ़िया होगा। एप्लीकेशन फॉर्म आप डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और आर्टिकल भी हमने लिख रखा है जिसमें बेसिक जानकारी जो भी है वो सारी जानकारी कवर किया गया है और इस Official Notification को भी मेंशन किया गया है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसके अंतर्गत जो भी जानकारी दी है वो जानकारी के अकॉर्डिंग जो है आप यहाँ पे किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ ले सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।